नमस्कार जी उत्राखन के राजपाल स्रिमान गुर्मित सिंजी उत्राखन के लोकप्रिय मुखमंत्री स्रिमान पुषकर्शी धामी रेल मंत्री अश्विनी वैश्टरव उत्राखन सरकार के मंत्री गण विबिन्न सांसद गण विधायक, मेयर जिला परिशत के सदस्य अन्य महानुभाव और उत्राखन के मेरे प्रिय भाईयों और बैनों उत्राखन के सभी लोगों को बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की बहुत बहुत बढ़ाई दिल्ली और देहरादुन के बीच चलने वाली ये ट्रेन देश की राजधानी को देव भूमी से और तेज गती से जोडेगी बंदे भारत से दिल्ली देहरादुन के बीच रेल सफर में अब समय भी काफी कम हो जाएगा इस ट्रेन की गती तो अपनी जगह है ही जो सुविदाएं हैं वो भी सफर को आनंद दाएक बनाने वाली है साथियों मैं अभी कुछ गंटे पहले ही तीन देशों की आता करके लोटा हूँ आज पुरा विश्व भारत को बहुत उमीदों से देख रहा है हम भारत के लोगों ने जिस तरह अपनी अर्थववस्ता को मजबूती दी है जिस तरह हम गरीबी से लड़ रहे हैं उसने पूरी दुनिया का विश्वास जगा दिया है जिस कोरोना से लड़ने में बड़े बड़े देश पस्त हो गए उसी कोरोना को हम भारतियों ने मिलकर के कड़ाई से टक्कर भी दी हमने दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन अभियान चलाया आज पूरे विश्व में भारत को लेकर चर्चा है विश्व के लोग भारत को समझने के लिए देखेने के लिए भारत आना चाहते हैं ऐसे में उत्राखन जैसे इतने सुन्दर राज्यों के लिए ये बहुत बहतरीन अवसर है इस अवसर का पुरा लाब उठाने में ये बंदे भारत ट्रेन भी उत्राखन की मदद करने वाली है साथियों उत्राखन देव भुमी है मुझे आध है मैं जब बाबा केदार के दर्शन करने गया था तो दर्शन के बाद अनायास ही मेरे मुख से कुछ पंक्तियां निकली थी बाबा केदार के आशिरवाद स्वरूप ये पंक्तियां थी और यूही मैं बोल पड़ा था ये दशक ये दशक उत्राखन का दशक होगा उत्राखन आज जिस तरह से कानून व्यवस्ता को सर्वोपरी रखते हुए विकास के अभियान को आगे बढ़ा रहा है वो बहुत सरानिय है ये इस देव भुमी की पहचान को समरक्षित करने के लिए भी एहम है और मेरा तो विश्वाथ है कि ये देव भुमी आने वाले समय में पुरे विश्व की आध्यात्मीक चेतना के आकरशन का केंद्र बनेगी हमें इस सामर्थ के अनुरूप भी उत्राखन का विकास करना होगा अगर हम अभी ही देखें तो चार धाम यात्रा पर आने वाले तिर्थ यात्रियों की संक्या हर वर्ष पुराने सारे रेकोर्ड तोड़ देती हैं नया रिकोर्ड बना देती हैं अभी बाबा केदार के दर्शनों के लिए कितने स्रधालू बढ़ रहे हैं यह हम सब देख रहे हैं हर इद्वार में होने वाले कुम्ब और अर्द कुम्ब में दुनिया भर से करोडों स्रधालू आते हैं हर वर्ष जो कावड यात्रा होती हैं उसमें भी लाखों करोडों लोग उतराखन पहुचते हैं देश में ऐसे राज्य कम ही हैं जहां इतनी बड़ी संख्या में स्रधालू आते हैं स्रधालू की ये संख्या उपहार भी है और इतनी बड़ी संख्या को संभाल पाना एक बगीरत कार्य भी है इस बगीरत कार्य को आसान बनाने के लिए ही डबल इंजिन की सरकार डबल सक्ती से डबल गती से काम कर रही है बीजेपी सरकार का पूरा जोर विकास के नवरत्नों पर है पहला रत्ना केदारनार बद्रिना धाम में तेरा सो करोड रुपिय से पुनर निर्मान का कार्य दूसरा रत्ना डाई हजार करोड रुपिय की लागत से गवरिकुन केदारनात और गोविन गात हैमकुन साहब रौप्वे का कार्य तीसरा रत्ना कुमायू के पौरानिक मंदिरों को भव्य बनाने के लिए मानस्खन मंदिर माला मिशन का काम चौथा रत्ना पूरे राज में होमस्टे को बढ़ावा मुझे बताया गया है कि राज में चार हजार चे अधिक होमस्टे रजिस्टर हो चुके हैं पांच वारत्ना सोला इको टूरियम डेस्टिनेशन का विकास छथा रत्ना उत्राखन में स्वास्त सेवाओं का विस्तार उदमसी नगर में एम्स का सेटेलाइट सेंटर भी बनाया जा रहा है साथ मारत्ना करीब दो हजार करोड रुपिय की लागतवाली टिहिरी लेग डेवलप्मेंट परियोजना आठवारत्ना रिशिकेश हरिद्वार का एडवेंचर टुरिजम और योग की राजधानी के रुप में विकास और नवारत्ना टनकपूर बागेश्वर रेल लाइन इस रेल लाइन पर भी जल्द काम शुरू हो जाएगा और आप लोगों ने एक कहावत सुनी होगी सोने पर सुहागा इसलिए इन नव रत्नों की माला को फिरोने के लिए इंफ्रास्ट्रेक्टर के जो प्रोजेक यहाँ चल रहे हैं उन्हें भी धामी जी की सरकार ने नई उर्जा दी है बारा हजार करोड रुपय की लागत से चार दाम महा परियोजना पर तेज गती से काम हो रहा है दिल्ली देहरादून एक्सप्रेस्वे तयार होने से देहरादून दिल्ली के बीच सफर और आसान हो जाएगा रोड कनेक्टिविटी के साथ ही रौपय कनेक्टिविटी के लिए भी उत्राखंड में बड़े पैमाने पर काम हो रहा है परवत माला योजना आने वाले दिनों में उत्राखंड का भाग्य बदलने जा रही है इसके लिए जिस कनेक्टिविटी का उत्राखंड के लोगों ने बर्सों इंतजार किया है वो इंतजार भी हमारी सरकार समाप्त कर रही है रिशिकेश कन प्रयाग रेल पर योजना दो तीन साल में पूरी हो जाएगी 16,000 करोड रुपे से जादा खर्च इस योजना के पीछे किये जा रहे है रिशिकेश कन प्रयाग रेल प्रोजेक पुरा होने के बाद उत्राखंड का एक बड़ा खेत्र राज्य के लोगों और परियट्रकों के लिए सुगम हो जाएगा इससे यहाँ निवेश उद्योगों के विकास रोजगार के नएने अवसर बनेंगे और देव भुमी पर विकास के इस महा भियान के बीच अब ये वंदे भारत ट्रेन भी उत्राखंड के लोगों के लिए एक भव्य उपहार साबित होगी साथियों आज राज्य सरकार के प्रयासों से उत्राखंड तेजी से परियत्रन हब, एडवेंचर टूरिजम हब, फिल्म सुटिंग डेस्टिनेशन, वेडिंग डेस्टिनेशन के रूप में भी उबर रहा है आज उत्राखंड के नए-नए स्थल, नए-नए टूरिश्ट हब, देश-विदेश के परियाट्रकों को आकरसित कर रहे हैं इन सभी को बंदे भारत ट्रेन से बहुत मदद मिलेगी अब तो देश के कोने-कोने में बंदे भारत ट्रेने चलनी शुरू हो चुकी है जब परिवार के साथ कहीं लंबी दुरी तय करनी हो, तो ट्रेन ही लोगों की पहली पसंद होती है ऐसे में अब बंदे भारत, भारत के सामान्य परिवारों की पहली पसंद बंती जा रही है भाई और भेनों, 21 सदी का भारत अपने इंफ्रास्रक्टर को आधुनिक बना कर और तेजी से विक्सित हो सकता है पहले, लंबे समय तक, जिन दलों की सरकारे रही, उन्होंने देश की इस जरूरत को कभी समझा ही नहीं उन दलों का ध्यान गोटालों पर था, ब्रश्टाचार पर था, परिवार बात के अंदर ही वो सिमते हुए थे परिवार बात के बाहर निकलने के लिए उनके ताकत कहीं विशे रहा नहीं था भारत में हाई स्पीड ट्रेनों को लेकर भी पहले की सरकारों ने बड़े बड़े दावे किये इन दाव में कई कई साल बीद गए, हाई स्पीड रेल तो छोड़िये रेल नेटवर्क से मानव रही आटक तक हटा नहीं पाये थे रेलवे के बिजली करण की स्थिती तो और भी गंबीर थी 2014 तक देश के एक तिहाई रेल नेटवर्क करा ही बिजली करण हो पाया था एक तिहाई जब एस स्थिती हो तो तेजी से चलने वाली ट्रेल चलाने के बारे में सोचना भी असंभव था, साल 2014 के बाद हमने रेलवे को ट्रांस्फॉर्म करने के लिए चौ तरफा काम शुरू किया, एक तरफ हमने देश की पहली हाई स्पिट ट्रेन के सपने को जमिन पर उतारना शुरू किया, दूसरी तरफ पूरे देश को सेमी हाई स्पिट ट्रेनों के लिए तयार करना शुरू किया, जहां 2014 से पहले हर वर्ष आउसतन 600 किलोमेटर रेल लाइन का बिजली करण होता था, वहीं अब हर साल 6000 किलोमेटर रेल लाइनों का बिजली करण हो रहा है. कहां 600 और कहां 6000 इसलिए आज देश के 90 प्रतिशत से अधिक रेलवे नेटवर्क का बिजली करन हो चुका है उत्राखन में तो पूरे रेल नेटवर्क का शत्प्रतिशत बिजली करन हो चुका है भाई और बैनों ये काम इसलिए हो रहा है क्योंकि आज सही विकास की नियत भी है नीती भी है और निष्ठा भी है 2014 की तुलना में रेल बजेट में जो वृत्ति हुई है इसका सीधा लाब उत्राखन को भी हुआ है 2014 से पहले के पांच सालों में उत्राखन के लिए एवरेज आउसतन 200 करोड से भी कम बजेट मिलता था और अभी अश्विनी जी ने विस्तार से इसके विशे में बताया भी 200 करोड से कम इतना दुर्गम पहाडी खेत्र रेलवे का भाव और बजेट कितना 200 करोड से भी कम इस वर्ष उत्राखन का रेल बजेट पांच हजार करोड रुपिय है यानि 25 गुना बढ़ोत्री यही कारण है कि आज उत्राखन के नए नए खेत्रों तक रेल का विस्तार हो रहा है रेल बेई नहीं बलकि आदुनी हाईवे का भी उत्राखन में अभुद्पुर्व विस्तार हो रहा है उत्राखन जैसे पहड़ी प्रदेश के लिए ये कनेक्टिविटी कितनी जरुरी है ये उत्राखन के लोगों से अधिक और कोई नहीं समझता है कनेक्टिविटी के अभाव में अतीत में कैसे गाउं के गाउं खाली हो गए उस पीडा को हम समझते हैं आने वाली पीडी को उस पीडा से हम बचाना चाहते हैं उत्राखन में ही तूरिजम से खेती किसानी से उध्योगों से रोजगार के अउसर बने इसलिए इतना परिश्रम आज हम कर रहे हैं हमारी सीमाओं तो पहुंच आसान हो राष्ट रक्षा में जूटे हमारे सैनिकों को असुविदा ना हो इसमें भी ये आधूनी कनेक्टिविटी बहुत काम आएंगी भाई और भेनों हमारी डबल इंजन की सरकार उत्राखन के विकास के लिए प्रतिबद्ध है उत्राखन का तेज विकास भारत के तेज विकास में भी मदद करेगा और देश अब रुकने वाला नहीं है देश अब अपनी गती पकड़ चुका है पुरा देश बंदे भारत की रप्तार से आगे बढ़ रहा है और आगे ही बढ़ता जाएगा एक बार फिर आप सभी को उत्राखन की पहली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेइन के लिए अनेक अनेक बढ़ाई बहुत बहुत चुक कामना है और इंदिनों तो बाबा केदार के चर्णों में बद्री विशाल के चर्णों में यम्रोत्री गंगोत्री के चर्णों में इसी समय बंदे भारत एक्सप्रेस का पहुंचना ये उनके लिए भी बढ़ा सुखद अनुभव होगा मैं फिर एक बार बाबा केदार के चर्णों में प्रणाम करते हुए देव भूमी को नमन करते हुए आप सब को बहुत बहुत शुब कामना है देता हूँ धन्यवाद झाल